हालो दोस्तों आज की वीडियों में हम सीखेंगे कि फोटोशुप में गेटरी एक क्रीज एक टेस्ट एका के तो ऐसे दे सकते हो थिए ऐसा effect आप कैसे दे सकते हो, ऐसा effect आप कैसे दे सकते हो, तो यह सब चीज़ है इस वीडियो में सीखने वाले हैं, तो चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं, तो सबसे पहले हम एक new file लेते हैं, और new file लेने के बाद मैं यहाँ पे HD quality में 1920 में 1080 pixel पे लेता हूँ, landscape mode में, resolution 72 रखता हूँ, और मैंने किया create, create करने के बाद मैं सबसे पहले क्या करता हूँ, यहाँ पे एक solid color लगा देता हूँ, और solid color मैं कुछ blackish में कर देता हूँ, कुछ इस तरीके से, ओके, यह करने के बाद मैं यहाँ पे text लिखता हूँ, औ और इस text को मैं यहाँ से, इसका size को increase करता हूँ, और इसको मैं center में यहाँ पे place कर लेता हूँ, अब आप इस gliss text की copy कर सकते हैं, by pressing ctrl plus j, ctrl plus j करेंगे तो आपका copy हो जाएगा, हम इसको एक बार के लिए off करते हैं, और आप इस पे right click करते हैं, और blending option पे जाते हैं, blending option पे ज outer glow डाल देते हैं, blend mode screen रखना है, opacity हम 50% के around कर देते हैं, और यहाँ पे size है, उसको हम हलका सा यहाँ पे increase करेंगे, इतना सा, okay, hand करेंगे यहाँ पे okay, okay करने के बाद हम इसको on करेंगे, इसको select करेंगे, इसको भी आप right click करके blending option पे click करोगे, तो यहाँ पे आप green effect को off कर दो अब आप क्या करोगे, हलका सा, आप अपने text को इधर की तरफ move करोगे, तो आप देखो कि पीछे की तरफ आपके दो effect है, तो आप arrow की help से भी हलका सा इस चीज़ को यहाँ पे, ऐसे move कर सकते हैं, तो तीन color का यहाँ पे effect आएगा, effect आने के बाद आपको करना क्या है, एक new layer आप यहाँ पे ले, और new layer आने के बाद मैं चाहता हूँ कि इन सब layers की screenshot आजाए यहाँ पे, या तो आप इन layer को merge कर सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हो कि इनको बाद में use करना, और एक screenshot आप इस चीज़ का ले सकते हो, screenshot के लिए आप प्रेस करें, shift, control, alt, shift, e, आप प् अगर आप move करोगे, यहाँ पे अगर मैं इसे off करता हूँ सबको, तो आप देखो के एक layer आजाएगी, इसके एक screenshot आजाएगा, basically, अब हम इस screenshot पे work करेंगे, तो इस पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे, अब हम rectangle tool लेंगे, और एक rectangle हम यहाँ पे बनाएंगे, इसको बनाने के ब होगा है, तो मैं इसे on करता हूँ यहाँ पे, दुबारा यहाँ पे जाएंगे, अब नीचे से हम select करेंगे, अब यह आपके उपर है कि आपको किस तरीके का effect डालना है, मैं हलका से इसे इधर करता हूँ, अब देखो इस तरीके से snap अगर आपका कर रहे है, तो आप view पे ज दालता हूँ, मैं यहाँ पे एक effect डालता हूँ, मैंने पतला से यहाँ से select करता हूँ, move पे click करता हूँ, आप इसे arrow button की help से भी आप इसका effect को change कर सकते हो, मनलों यहाँ पे मैंने इसका इस तरीके से डाला, control D, इस तरीके से यहाँ पे, एक और मैंने move फेक्ट लिया, और rectangle tool इसको select किया, by pressing V, move tool में select करता हूँ, आप देखेंगे एक प्यारा सा effect आपका glitch का आ जाएगा, अब यह आपके ऊपर है कि किस तरीके से, आप इसे और विय dementेंस करता है, अपने तरीके से और कि इतने effect आप इस तरीके से यहां पर provide कर सकते हैं, कैसे कैसे आप इस चीज को यहां पर provide कर सकते हैं, तो जो भी आप यहां पर use करेंगे, वो आपका mind होगा, कैसे आप creativity आपकी होती है, तो किस तरीके साप इस चीज को कर सकते हो, तो ये तक glitch effect कैसे, आप glitch effect लगा सकते हो आपने object पे, आपने text पे लगा सकते हो, आप आपने photo पे लगा सकते हो, photo पे कैसे glitch effect लगाते हो, वो भी मैं आपको आगयाने वाली video में बताऊँगा, तो आशागर तो video अच्छी लगे होगे, अगर video अच्छी लगे तो please video को like करें, share करें और comment करना बिल